आज हम बात करेंगे ट्विन प्रेगनेंसी के पैंतीस वीक्स के बारे में, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बेबी के बारे में। तो पैंतीस वीक्स तक जो आपके बेबी का वेट होता है वो लगभग दो किलो दो सौ ग्राम से लेकर के दो किलो पाँच सौ ग्राम तक के बीच में हो जाता है। और बेबी की जो लंबाई होती है वो लगभग तैंतालीस सेंटीमीटर से पैंतालीस सेंटीमीटर के बीच में हो जाती है। एंड दोनों बेबी का जो आकार होता है वो एक मध्यम आकार के तरबूज के आकार जितना हो जाता है। एंड दोनों बेबी का वजन और उनकी ऊंचाई अभी भी लगातार बढ़ती रहेगी। और दोनों बेबी की जो किडनी होती है वो पूरी तरह से डेवलप हो जाती है। पैंतीस वीक्स तक आपके दोनों बेबी बर्थ कैनाल की ओर मूवमेंट शुरू कर सकते हैं। आपके डॉक्टर इस वीक से आपके बेबी का डेवलपमेंट एंड आपके बारे में लगातार अपडेट रखती रहेंगी। और इस वीक्स में जो आपके बेबी की अधिकांश प्रोग्रेस होती है वो मूवमेंट को लेकर होती है, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है। और आपके बेबी इस वीक से अगर बाहर कोई भी बहुत तेजी से आवाज होती है तो उस पर प्रतिक्रिया जरूर करते हैं। और आपके दोनों बेबी इस वीक तक अपनी सही पोजीशंस ले लेते हैं, यानी कि अपने सर को नीचे कर लेते हैं एंड पैर को ऊपर कर लेते हैं। और कुछ बच्चे इस पोजीशन में आने में थोड़ा सा ज्यादा टाइम भी ले सकते हैं। और अगर इस वीक्स में आपके बच्चे किसी भी कारणवश जन्म लेते हैं तो उनको बाहर रहने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, बस उनको दस से ग्यारह दिनों तक एन आई सी यू की जरूरत पड़ सकती है। एंड इसके अलावा आपको बहुत ही ज्यादा केयर करने की जरूरत होगी। आपके बेबी की हेड सर्कमफेरेंस यानी कि सिर की परिधि लगभग बारह पॉइंट सेवन फाइव यानी कि तीन टू फोर एम एम हो जाती है। और आपके बेबी की एब्डोमिनल सर्कमफेरेंस यानी कि पेट की परिधि लगभग बारह पॉइंट फोर तीन वन फाइव एम एम के आसपास हो जाती है। आपके बेबी की फीमर बोन लेंथ यानी कि कमर से घुटने तक की हड्डी लगभग टू पॉइंट सिक्स यानी कि छियासठ एम एम के आसपास हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि आपकी बॉडी में कौन कौन से शारीरिक परिवर्तन होंगे। ट्विन प्रेगनेंसी के इस वीक्स में आपके शरीर में अधिकांश जो भी बदलाव होंगे वो सारे पुराने वाले ही होंगे, जैसे कि आपके घुटनों में दर्द, कमर दर्द, रीढ़ की हड्डी में दर्द एंड आपको गैस, कब्ज, अपच, आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द होना, आपको हर काम में दिक्कत होना, उठना बैठना, चलने फिरने, खाने, ये सारी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो दिन पे दिन बढ़ती जाएंगी। आप इसमें बिल्कुल भी परेशान ना हो, बस आप कोशिश करें अपने आप को ज्यादा से ज्यादा आराम देने की। और आपका जो टमी है वो इस समय बहुत ही ज्यादा बड़ा हो चुका है। इस वीक से आपको ट्विंस बेबी के वजन के साथ साथ अपने वजन का भी विशेष ध्यान रखना है।
आपको कोशिश करनी है कि आपका वजन बहुत ज्यादा ना बढ़े और आपको बार बार यूरिन जाने का मन करेगा। इसका रीजन है कि जो आपका बढ़ा हुआ यूट्रस है वो आपके यूरिन ब्लैडर पर बहुत ही अधिक दबाव डाल रहा है, जिस वजह से आपको बार बार यूरिन जाने की समस्या होती है। पूरी प्रेगनेंसी के दौरान आपके पेट का जितना भी भार होता है वो आपके पैरों पर पड़ता है। ये प्रेशर कभी-कभी आपको भारी भी पड़ सकता है, क्योंकि ये जो प्रेशर होता है वो आपकी नसों पर एंड आपकी पैरों तक रक्त को ले जाने वाली नसों पर जोर लगाना शुरू कर देता है और ये जो नसें होती हैं वो आपकी दर्द करना भी शुरू कर सकती हैं और ये जो नसें होती हैं वो आपकी त्वचा के बाहर गहरे नीले रंग की दिखाई देना स्टार्ट हो जाती हैं, जिन्हें वैरिकाज नसों के रूप में जाना जाता है। और ये नसें जो होती हैं वो गर्भवती महिलाओं में ही देखी जाती हैं, खासकर जब उनकी ट्विन प्रेगनेंसी होती है। अगर आपकी नसें दिखती हैं तो आपको इसमें बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और आपके पैरों में सूजन भी आ सकती है, तो आपको इस समस्या से बचने के लिए ज्यादा से ज्यादा अपने आप को आराम देना है। एंड आप जब भी आराम करने जाएं तो कोशिश करें अपने पैरों को थोड़ा सा ऊंचा करके ही बैठें, इससे आपको सूजन को कम करने में थोड़ी सी मदद मिलेगी। आपके बेबी इस समय अपने आप को डिलीवरी के लिए तैयार कर रहे होते हैं, बट इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपके गर्भाशय में दोनों बेबी को जो जीवित रखने वाली प्रक्रियाएं होती हैं वो कम होने लगती हैं, बल्कि इसका उल्टा होता है। लास्ट वीक्स में आपके बेबी को आवश्यक सभी सहायता मिले, इसलिए आपका जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो और ज्यादा बढ़ जाता है और आपके यूट्रस में पंप किया जाता है ताकि आपके जो दोनों बेबी होते हैं उनको अच्छे से डेवलप होने में पूरी तरह से सहारा मिल सके। और आपके ब्लड का इतना ज्यादा बढ़ा हुआ हिस्सा जो होता है वो आपके मसूड़ों में भी वापस आ जाता है, यानी कि आपको इस वीक से मसूड़ों से ब्लड आने की भी समस्या हो सकती है। तो आपको ऐसे में अपने दांतों को बहुत ही अच्छे से साफ करने की जरूरत होती है। आपको अपनी डाइट में विटामिन सी से युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन बहुत ही अच्छी मात्रा में जरूर करना है और आपको इस वीक से कॉन्ट्रैक्शन भी हो सकते हैं। आपके जो बच्चे होते हैं वो इस वीक से मुख्य रूप से निचले हिस्से में रहते हैं। आपका जो ये काफी हद तक बढ़ा हुआ पेट होता है वो आपकी स्किन को बहुत ही ज्यादा खींच देता है, जिस वजह से आपको खुजली की भी समस्या हो सकती है एंड आपकी त्वचा में छोटे छोटे लाल रंग के दाने पपल्स के रूप में उभर आते हैं और ये आपके लिए बिल्कुल भी नुकसानदायक नहीं होते हैं। लेकिन अगर आपकी त्वचा में चकत्ते पड़ जाते हैं और आपको खुजली होती है तो ऐसे में आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर को जरूर दिखाना है। और अब हम बात करते हैं अल्ट्रासाउंड के बारे में।
इस वीक्स में आपकी वजाइना में कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो नहीं है, उसका भी चेकअप हो सकता है। और आपके जितने भी नॉर्मली चेकअप होंगे उन सभी में आपके बेबी पर बहुत ही बारीकी से नजर रखी जाएगी, जैसे कि आपके भ्रूण का आकार एंड उनकी हार्ट रेट और उनका ब्लड फ्लो एंड एमनियोटिक द्रव की मात्रा और आपके गर्भाशय ग्रीवा की स्थिति एंड गर्भनाल की स्थिति। कुछ ऐसे पैरामीटर हैं जिनका डॉक्टर स्कैन के साथ बहुत ही बारीकी से निरीक्षण करते हैं। आपके डॉक्टर आपके अकॉर्डिंग कुछ डाइट आपको सजेस्ट करेंगे। इसके अलावा आपको अपनी डाइट में कैल्शियम, आयरन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा युक्त डाइट को जरूर शामिल करना है एंड ज्यादा से ज्यादा पानी पीना है। और आपको जो भी विटामिन एंड सप्लीमेंट दिए जाते हैं वो भी आपको रेगुलर लेने हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक जरूर करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। सो thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में।